banka जिला के Chandan प्रखंड के बिरिनिया पंचायत अंतर्गत सुपहा गांव में मधुमक्खी के काटने से एक ही परिवार के आधा दर्जन से अधिक लोग बुरी तरह से जख्मी हो गए हैं, जिसमें इलाज की कुव्यवस्था के कारण एक बुजुर्ग की मौत अस्पताल में ही हो गई, जबकि एक महिला की स्थिति काफी गंभीर देखकर उसे देवघर रेफर कर दिया गया। सभी जख्मी के अस्पताल आने पर वहां कोई चिकित्सा एवं व्यवस्था नहीं होने पर लोगों ने इसकी सूचना स्थानीय विधायक मनोज यादव को दी, जिसके द्वारा सिविल सर्जन से विधायक से बात करने के बाद अस्पताल में व्यवस्था में तेजी आई। तब तक पैंसठ वर्षीय एक बुजुर्ग भरत पंडित ने दम तोड़ दिया। बाद में एक महिला जमनी देवी की स्थिति बिगड़ता देख उसे देवघर रेफर किया गया, जबकि ललिता देवी, अजय पंडित, दामोदर पंडित, मालती देवी का इलाज अस्पताल में चल रहा है। बताया जाता है कि सुपहा गांव में एक ही परिवार के सभी सदस्य अपने घर से थोड़ी दूरी पर मकई के खेत में मकई तोड़ने गए थे। अचानक उस पर मधुमक्खी ने हमला कर दिया। मधुमक्खी के हमले से किसी को भागने का मौका नहीं मिला और सभी लोग चिल्लाने लगे, जिसके बाद कुछ ग्रामीणों ने किसी तरह सभी को बचाकर वहां से बाहर निकाला और सभी को बेहोशी की हालत में Chandan अस्पताल लाया गया। मधुमक्खी काटने की खबर गांव में आग की तरह फैल गई। अड़ोस पड़ोस के ग्रामीण मधुमक्खी से घायल लोगों को देखने के लिए Chandan अस्पताल परिसर में काफी तादाद में जमा हो गए और अस्पताल परिसर में व्यवस्था नहीं देख हंगामा पर उतर आए, लेकिन विधायक और स्थानीय नेताओं की पहल पर मामला किसी तरह शांत कराया गया। वहीं घटना के बाद पूरे गांव में कोहराम मच गया है। झारखंड राज्य के जसीडीह के बसुआडीह मोड़ के समीप विगत 8 सितंबर को सरिया लदी ट्रक लूट मामले में झारखंड राज्य अंतर्गत देवघर के एसडीपीओ पवन कुमार, जसीडीह थाना अध्यक्ष विक्रम प्रसाद सिंह के द्वारा amarpur प्रखंड अंतर्गत कुसमाहा गांव स्थित रवि इंटरप्राइजेज में छापेमारी कर लूटी गई लगभग 25 टन मोंगिया कंपनी की सरिया को बरामद कर लिया गया। हालांकि दुकान के प्रोपराइटर रंजीत मोदी पुलिस को चकमा देकर फरार होने में कामयाब हो गए। मामले को लेकर देवघर एसडीपीओ पवन कुमार ने बताया कि विगत 8 सितंबर को गिरिडीह से मोंगिया कंपनी का सरिया लेकर बिहार के भागलपुर के लिए चले ट्रक को जसीडीह के बसवाडीह मोड़ के समीप कुछ अपराधियों ने ट्रक चालक समेत वाहन को लेकर फरार हो गए। मामले को लेकर ट्रक मालिक गिरिडीह जिला के नगर थाना क्षेत्र अंतर्गत न्यू बरगंडा निवासी रणवीर सिंह ने थाने में लिखित आवेदन देकर लूटी गई ट्रक व सरिया बरामदगी की गुहार लगाई थी। मामले को गंभीरता से लेते हुए पुलिस टीम गठित कर घटना के दूसरे दिन भागलपुर बाईपास रोड के समीप लवारिस अवस्था में ट्रक बरामद कर लिया गया। साथ ही ट्रक के चालक व खलासी को गिरफ्तार कर लिया गया। ट्रक में लदी सारी सरिया गायब हो चुकी थी। पूछताछ के दौरान ट्रक चालक ने amarpur थाना क्षेत्र के कुसमाहा गांव निवासी रंजीत मोदी के पास लूटी गई सरिया रहने की बात कबूल की। चालक के बयान पर त्वरित कार्रवाई करते हुए amarpur पुलिस के सहयोग से कुसमाहा गांव में छापेमारी कर लूटी गई सारी सरिया को बरामद कर लिया गया। फरार दुकानदार की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है।
गणेश पूजा के समापन के अवसर पर सोमवार को Panjwara विधानचक मोहल्ले में मटका फोड़ कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें 20 फीट ऊंचाई पर बांस के सहारे बंधे हुए मटके को फोड़ने के लिए कई टीमों ने प्रयास किया। इसमें स्थानीय न्यू प्रतिमा क्लब विधानचक की टीम को सफलता मिली। विजेता टीम को अतिथियों के द्वारा पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया। मौके पर युवाओं का हौसला अफजाई करने के लिए निवर्तमान जीप सदस्य विजय किशोर सिंह, महेश मंडल, देवेंद्र यादव, छोटू सिंह, कमेटी के सदस्य पिंटू पंडित, मनीष भागवत, छोटे पासवान, प्रमोद पासवान, विपिन, हरकिशोर, दुर्गेश, रिसु, गोलू, दिलीप, पूरन पंडित सहित अन्य लोग मौजूद रहे। Panjwara थाना पुलिस ने क्षेत्र के मुख्य मार्गों पर सघन वाहन चेकिंग अभियान चलाया। अभियान का नेतृत्व थाना के एएसआई आशुतोष कुमार ने किया। इस दौरान सबलपुर एवं Panjwara लीला बाबा स्थान के समीप पुलिस ने दोपहिया और चारपहिया वाहन चालकों के हेलमेट, सीट बेल्ट, वाहन के कागजात आदि की सघन जांच की। इस दौरान मोटर वाहन अधिनियम का उल्लंघन करने वाले वाहन चालकों से पुलिस ने कुल चार हजार रुपये जुर्माना वसूले।